Petrol pump पर होने वाली ठगी का तरीका बदल गया है। इससे आपको सिर्फ कुछ रुपयों का नुकसान ही नहीं होगा, बल्कि आपकी गाड़ी के इंजन पर भी असर पड़ेगा। दरअसल ये गड़बड़ी आपके वाहन में डाले जाने वाले पेट्रोल डीजल की शुद्धता से जुड़ा हुआ है, जिसमें हेरफेर करके आपको चूना लगाया जा सकता है। दरअसल ज्यादातर लोग petrol pump पर पेट्रोल डीजल डलवाते समय जीरो पर ध्यान देना बिल्कुल भी नहीं भूलते। सब जगह से ध्यान हटाकर हम मीटर में ही नजर गड़ाए होते हैं। आपको क्या लगता है, पेट्रोल भरवाते वक्त पंप मशीन की डिस्प्ले पर जीरो देख लेना भर काफी है? नहीं, ये काफी नहीं है। आपको इसके साथ एक और बात का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आजकल पेट्रोल चोरी करने का भी तरीका बदल गया है, जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। आपको बता दें, petrol pump की मशीनों में अलग अलग सेक्शंस में आपको कितने रुपए का पेट्रोल भरा गया, कितनी मात्रा में पेट्रोल भरा गया, ये सारा डेटा दिखाई देता है। इसी मशीन पर एक स्क्रीन पर डेंसिटी भी दिखाई देती है, जो सीधे तौर पर ईंधन की क्वालिटी यानी शुद्धता को दर्शाती है। इस पर नजर रखना आपके लिए बेहद जरूरी है। असली ठगी पेट्रोल और डीजल की डेंसिटी यानी घनत्व के मामले में हो सकती है। अब आप सोच रहे होंगे आखिर फ्यूल डेंसिटी की जांच कैसे करें, पेट्रोल कितना शुद्ध है इसका पता आप petrol pump के मीटर में देखकर ही लगा सकते हैं। जी हाँ, पंप के मीटर पर ही शुद्धता का सूचकांक भी होता है। यह डेंसिटी मशीन के डिस्प्ले में अमाउंट और वॉल्यूम के बाद तीसरे नंबर पर दिखाई देता है। दरअसल पेट्रोल की डेंसिटी रेंज 730 से 770 किलोग्राम M3 होती है, जबकि डीजल की डेंसिटी रेंज 820 से 860 किलोग्राम M3 होती है। और फिलिंग के वक्त इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। एक खास बात यह है कि अगर ये डेंसिटी बताई गई रेंज से कम है तो इसका मतलब हो सकता है कि petrol pump पर पेट्रोल में मिलावट की गई हो। अगर ऐसा ना हो तो सिर्फ आपके साथ पैसों की ठगी होगी, बल्कि व्हीकल का इंजन जल्द खराब होने की संभावना है। अगर ये डेंसिटी रेंज से ऊपर होगी तब भी तेल में मिलावट होने की संभावना है।
मैं आपको तस्वीरों के माध्यम से बताना चाहूंगा किस तरीके से डिस्प्ले पर रीडिंग को हमको देखना चाहिए। petrol pump की मशीनों में अलग अलग सेक्शन में आपको कितने रुपए का petrol pump पेट्रोल भरा गया है, कितनी मात्रा में पेट्रोल भरा गया है, ये सारा डाटा दिखाई देता है। इसी मशीन पर एक स्क्रीन पर डेंसिटी भी दिखाई देती है, जो सीधे तौर पर ईंधन की क्वालिटी यानी शुद्धता को दर्शाती है। इस पर नजर रखना आपके लिए बेहद आवश्यक है, जरूरी है। इस खबर के लिए मेरे सहयोगी प्रिंस राघव के साथ राजीव राजपूत, DNSP news, Aligarh.